दोस्तों दोस्तों द्रन निश्य जिन्दगी में बहुत जरूरी है हर काम में द्रन निश्य चाहिए उसी के हिसाब से मेहनत चाहिए रिशी पानी की तरह आप भी द्रण निश्य बनिये कोई भी काम करने से पहले संकल्प लीजिए उसी के हिसाब से मेहनत कीजिए और वो ही उस काम को सफलता में बदलेगा सफलता के लिए द्रण निश्य और परिश्रम भहुत जरूरी है वरना जिन्दगी में पीछे रह जाओगे आज जो मैं खाने आपको सुनानी जा रहा हूँ अगर उसे अच्छे से समझोगे अच्छे से पढ़ोगे अच्छे से देखोगे तो आपके मन में भग पेलना आ जाएगी आपका मन खुशी से जुम उठेगा पुराने समय की बात है जंगन में गुरु कुल था उस गुरु कुल में बहुत सारे बच्चे पढ़ने के लिए आते थे एक बार वहां के रिशी उन बच्चों को पढ़ा रहे थे लेकिन एक बच्चे की समझ में कुछ नहीं आ रहा था बार बार समझाने के बाद भी जब बच्चे की समझ में कुछ नहीं आया तो गुरु की उस पर गुस्सा आ गया उसने कहा अपनी हतेली आगे फैलाओ बच्चे ने अपनी हतेली आगे फैलाई और उन्होंने कहा कि तुम घर जाओ तुम्हारा आश्रम में कुछ काम नहीं है तुम अपना समय व्यार्थ मत करो बच्चे ने पूछा क्यों गुरु जी उसने कहा कि तुम्हारे भाग्ये में विध्या नहीं है तुम्हारे भाग्ये में विध्या की रेखा है यह नहीं उस बच्चे ने गुरीशी से पूछा कि विध्या की रेखा होती कहा है तब गुरुजी ने कहा ये विध्या की रेखा है उस विध्यार्ती ने दातून काटने वाला चाकू अपनी जेब से निकाला और वहीं पर एक रेखा खीश दी हाथ लहुलुआन हो गया लेकिन उस नवीद होग चुके थे उन्होंने उस विध्यार्ती को गले से लगा लिया और कहा कि बेटे तुम्हें अब विध्या सीखने से कोई ताकत नहीं रोक सकती तुम्हारा द्रण निश्य इस बात का सबूत है और दोस्तों वो बच्चा जिसने अपने हाथ पर चाकू से रेख खीची थी महर्शी पानी हुआ महर्शी पानी बहुत बड़े वित्वान हुए थे ये कथा उन्हीं को समढ़पित है उन्हीं के नाम से प्रचली थे उन्होंने व्याकरन अस्ठाधाई की रचना की इतनी सद्या बीच जाने के बाद भी इस पूरे विश्य में किसी को भी ऐसी भासा का उसक्रिष्ट और पूर्ण व्याकरन का गयंत आज तक किसी से उसकी रचना नहीं हो पाई दोस्तों द्रण निश्य जिन्दगी में बहुत जरूरी है हर काम में द्रण निश्य चाहिए उसी के हिसाब से मेहनत चाहिए रिश्य पानी की तरह आप भी द्रण न निश्य और परिश्य बहुत जरूरी है वरना जिन्दगी में पीछे रह जाओगे आत्म विश्वास द्रण निश्य सफलता की कुंजी है अपना बहुत ध्यान लखें हस्ते नहें मुस्कुराते नहें खुश रहें धन्यवाद